हेलो स्टूडेंस वेलकम बैक टू आवर चैनल तो आज का हमारा सब्जेक है टेक्सोनोमी ओफिन फिश और ये थर्ड पार्ट है इस सब्जेक का तो हमारा टापिक है फिश मॉर्फोलोजी एंड टैपस ओफ फिन्स तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो पहले हम देखेंगे जर्णरल एक्सटर्नल मॉर्फोलोजी तो ये है ये जो सारे पार्ट से ये फिश के पार्ट से पहले हम देखते है जर्णरल एक्सटर्नल मॉर्फोलोजी तो ये सारे पार्ट से ये फिश के पार्ट से ये लास्ट टेल है उसे हम कॉडल फिन बोलेगे औ रहे समघ्वीज़ बोलेंगे और फिर यह जो बॉड़ी में अटैज़् है उसे हम पेक्टोरल फिंड बोलेंगे और यह जो एरिया है इसे हम गिल कवर बोले बोलेंगे और यह उसका मावूथ है आई है यह नुस्ट्रिल्स अर्टीय है उसमें व्योख और स्पाइनी बिश ह हाट भी होगे और सॉक्ट भी होगे और यह जो कॉर्डल फिन और यह जो बॉड़ी इन दोनों के बीच में यह जो पार्ट है इसे हम कॉर्डल पेडेंकल भी बोलेंगे और यह जो मेरेल लाइन है इसे हम लेटर लाइन बोलेंगे और यह जो बाकी का पुरा यह पुरा एरिय पुरा गिल से ही कवर हुगा अब हम देखते हैं तब इसी एनटोमिंकल डियेक्शन तो जब आहा थे विभी बोलें ये डॉर्सल फ। ऑफिष है एकर अथिबर सब्ची आफ तो नाये तो प्रथरेग्शन ये निकाइद। टेखेंगे तो उसे हम बैंट डियर और दैडक्शन बोलेंगे एह से जो डाइट लेक्शन इससे में ज्याद करना बेहिद है क्ई exhथ ज्यादक लेग्षार है तो प्लीज इसे अच्छे से याद कीचिए अब हम देखेंगे पैड एन पैड फिन तो दो पैड फिन आर पैल्विक फिन पैक्टोरल फिन तो यह हम डाइग्राम में देखेंगे कि यह जो फिन है यह वाली इससे हम पैल्विक फिन बोलेंगे और यह है पैक्टोरल फिन तो यह जो पैल्विक फिन है वो दोनों सेट प्रेजन्ट होगी मतलब पैर्स में प्रेजन्ट होगी यह पैल्विक फिन इधर पे और अगर हम वेंट्रल सेट से भी देखेंगे तो भी हम एक पैल्विक फिन दीखेगा तो दोनों सेट पैल्विक फिन प्रेजन्ट होगे और सेम पेक्ट्रल फिंझती से इसे लिए अंप्ट्री नमब्र ओर काडल फिन भी एक ही होगी एनल फिन भी एक ही होगी इसल यसे एनपट फिन भी बूला जाता है तो पपल के बारे में देखिए थे पेक्टरल पेलीक फिन जी एक थी के बुला चालाथ थे बीर दुफाइब रेस एंड स्पाइन उसमें रेस और स्पाइन दोनों होगे एंड फिन्स आरेपसेंट इन समीन शन फिश लेंपरी अग फिश तो इन सम इप स्पीशिस में जो पेक्टराल पैलुक्ष फिन होगी वह एपसेंट होगी तो फॉंक्षन इस प्रेक पीच र और रिेफर्स यह है पैन और प्रेटर यंख और फख़ल्ग का फॉंक्षीन है न्पिट ओ्रोर फिंटे प्रितिव फिशन्ट के इसे क्म करता हैं जो करने पूछें इसमितेे सभी में जाराकर्ण था सुर्स Анगी कशक 활 Treasure they are also called median fins they are unpaired fins with fine rays of bones or cartilage the dorsal, annal and cordon fins are unpaired in the sense that they are single and not in pair this includes dorsal, annal and cordon fins they are unpaired and they are unpaired and they are unpaired and they are unpaired fins this includes dorsal fins and more cordon, annal and some have edipus no red, edipus fin usually will be a fleshy fin, it will not be any raise or any bones, simply it will be fleshy this is why it is called edipus fin the function of median fins are, the median fins are the function of dorsal and annal fin its function is your stability, meaning for the median fins is the function of dorsal fin and cordon fins is thrust and actus propeller the force for the fish is the force of dorsal fin so the codon fins can increase the fish from dorsal fin now we will see about rays and spines the rays are usually soft and not pointed they are segmented, they are segmented and usually branched and in this diagram we can see that the end portion is soft trace and they are soft and rigid trace and the rigid trace is hard and pointed so the spines are usually hard and pointed and they are unsegmented, unbranched and also solid now we will see about the codon fin the codon fin and tail have two lobs in the first two lobs dorsal epicordial lobs which is the upper lobs which is the upper lobs we will call epicordial lobs and second is ventral hypochordial lobs which is the upper lobs which is the upper lobs which we call hypocordial lobs now the types of codon fin तो पहला है hetero circle, second is proto circle, third is dipho circle and homo circle, hypo circle पहले हम hetero circle के बारे में पढ़ेंगे तो the hetero circle tail is sometimes called the shark tail type of coral fin जो hetero circle tail है उसे हम कभी-कभी shark tail भी बोलते हैं कि शार्क में भी यही tail usually present होती है तो this fin has two unequal lobs where the upper larger lobs is epicodal lobs and the much smaller lobs is hypocodal lobs मतलब यह fin है इसमें two unequal lobs होते हैं मतलब दोनों lobs same नहीं होते हैं जो उपर का lobs है वो बड़ा होता है और नीचे का होता है वो छोटा होता है तो उपर का जो epicodal lobs है it is large and नीचे का जो hypocodal lobs है वो small होता है अब हम homo circle के बारे में देखेंगे तो most of the higher teleos tells homo circle caudal fin मतलब जो higher teleos जो भी हम teleos देखते हैं उसमें usually homo circle caudal fin होते हैं and it has superficial symmetrical and two equal size lobs such as upper epicodal and lower hypocodal lobs मतलब जो homo circle tail है उसमें symmetrically two equal lobs होगे मतलब दोनों lobs होगे वो सेम ही होगे जो अब epicodal और hypocodal lobs है वो दोनों सेम साइस के होगे तो अब हम देखेंगे प्रोटर सर्कल तो ancestral type and most primitive जो प्रोटर सर्कल टेल है वो ancestral type मतलब जो ancestors थे उसमें usually यह टेल प्रेजेंट था जो अब देखेंगे डाफर सर्कल टेल तो दो वर्टिबर कॉलम इसका जो वर्टिबर कॉलम है वो टेल को टू एकल लॉपस में डिवाइट करता है अब हम देखेंगे डाफर सर्कल टेल तो दो वर्टिबर कॉलम इस स्ट्रेट रीचिंग अप्टू दो टीप ओफ टेल एंड बोट लॉपस आख एकल मतलब जो यह वेंडिल कॉलम है वो टेल के टेप में जाकर जो यह टू लॉपसे दोनों को एकल पार्ट में डिवाइट करती है यह युजिवाली फांट डिपनोय ऐन होलसे फैलिक मतलब यह यूजियँ डिपनोय और होलसे फांड होती है अब हम देखते हैं है है फॉर्ट कल टेल है फॉर्ट पल्द इस आरे वीफ ऑफ प्ला सरकल्स चो यह अगे देखा था उसी का डिवार्ट से हैं पॉस अ क इसमें जो लोग होगा वो लार्जर होगा और अपर लोग होगा वो स्मॉलर होगा वट हैट्रो सर्कल में क्या हुआ था जो अपर लोग था वो लार्जर था और लोग था वो स्मॉलर था इसलिए उसे हम फॉसिल अगना था है उसमें यह देखने को मिलता है नाव डिफरेंट शेप्स ऑफ काडल फिन्स तो फॉस्ट इस फॉर्ग जो यह मिडल वारा डाइगम है उसे हम फॉर्ग टाइप काडल फिन भी बूलेगे तो इस यूसे हम फॉर्ग भी बूलेंगे और हीरिंग और मैकरल में यह देखने को मिलता है इसमें यह यूश्वली फॉर्ट होगा अओंडेट इस यूज फर जो स्विमिंग जो स्विमर सब्सक्राइब जैसे की लेवन सौल टार्बॉर्ड इसमें यूश्वली फॉर्ण होगा नाव नेक्स्ट इस ट्रंकेटर तो ट्रंकेटर इस इन टर्निंग क्विकली कोई भी बहुत ही जल्दी सामें कोई भी टॉन लेना है चुने के टेल प्रेजेंट हो है तो यह यूज़ुली फ्लॉडर्स में फाउंड होते हैं नाव नेक्स्ट इस लूनेट और क्रिसेंटिक इस यूज़ फर कंटिन्यून लॉंग डिस्टेंस स्विमिंग एक्जम्पल ट्यूना तो यह हम मीडल लॉन डाइग्राम देख सकते हैं ऐसा यूज़ुली कॉरल फिन ट्यूना में हम देखने को मिलता है क्योंकि ट्यूना है बहुत ही ज्यादा माइग्रेट करती है तो यह बहुत ही लॉंग डिस्टेंस कवर करेगी तो इसलिए उसमें लुनेर टैप टेल प्रेजेंट है नाव नेक्स्ट इस पॉइंडेड वो यूज़ुली गवी में प्रेजेंट होती है खबस करें तो ड्यूंग बडंड अनल पर नहां है अद्यूद करें नाव ने टेख टेंट बडंख तेड़ झाल टो प्लूंग टूने नाव टूंग टाट नैंस अड्यू सूबस्क्राइब टूर चानल टो जूंग तो अर्ट बट चैनल फून टींड ज्यू क्यू मु झाल झाल